जून के दौरान थोक महंगाई में हल्की कमी आई है, लेकिन महंगाई दर अभी भी 15 फीसद से ऊपर बनी हुई है। जून में यह दर 15.18 फीसद रही, जो मई में 15.88 फीसद थी। खाने का तेल, खाद्य उत्पाद, पेट्रोलियम उत्पाद, बेसिक मेटल, सब्जियों और केमिकल के महंगा होने की वजह से थोक महंगाई 15 फीसद से ऊपर बनी हुई है। सर, ये जो थोड़ी सी कमी दिखी है, क्या ये कमी स्थायी है? आने वाले दिनों में थोक महंगाई में हम और कमी देखेंगे?
थोक महंगाई में अभी बहुत बड़ी कमी नहीं दिखती, क्योंकि आज हम जो आंकड़ा देख रहे हैं और थोक महंगाई को जब भीतर से आप देखने की कोशिश करें, वीट की इन्फ्लेशन अभी भी दस फीसदी से ऊपर बनी हुई है थोक बाजार में। आ, पैडी की आ, की इन्फ्लेशन में अभी कमी है क्योंकि खरीफ के सीजन सीजन में आ रहा है। बाकी अगर आप जितने भी देखें सीरियल्स करीब करीब आठ फीसदी के आसपास महंगाई में है। सारे फूड आर्टिकल्स की इन्फ्लेशन साढ़े चौदह फीसदी के आसपास बनी हुई है। तो जो अभी थोड़ी बहुत गिरावट हमको दिखाई दे रही है तात, तात्कालिक तौर पर, वो कुछ एक सेगमेंट्स में थोक महंगाई के तौर पर दिखाई दे रही। दूसरी बड़ी बात यह है कि आ, क्रूड पेट्रोलियम और पेट्रोलियम के कीमतों में कमी के बाद भी सतहत्तर से अठहत्तर फीसदी के आसपास की महंगाई दर, थोक महंगाई दर अभी भी जून में हमें कच्चे तेल की कीमतों के कारण और, और पेट्रोल डीजल की कीमतों के कारण दिखाई दे रही है। तो इसलिए थोक महंगाई खुदरा महंगाई में ट्रांसमिट होने में थोड़ा समय लगती, मामूली गिरावट है, लेकिन अभी हमें ये देखना होगा कि बाकी रुपए की कीमत में गिरावट का असर कितना पड़ेगा थोक महंगाई पर, अंतर्राष्ट्रीय बाजार से बढ़ने वाली कीमतों का कितना असर पड़ेगा। इसलिए महंगाई के आंकड़े पर आ, कोई भी निर्णय लेने से पहले सरकार शायद अगले दो तीन महीने तक इसके सेटल होने का इंतजार करेगी।
सर, FMCG कंपनियों ने जून में कीमतें बढ़ाई हैं, दो तीन बार कीमतें बढ़ने की खबरें आई हैं। क्या आने वाले दिनों में खुदरा महंगाई पर इसका असर दिखेगा?
FMCG कंपनियों की तरफ से लगातार कीमतें बढ़ाने की खबरें आ रही हैं। जैसे जो खबर रिपोर्ट हो रही है कि हिंदुस्तान लीवर ने बताया जाता है कि फिर से साबुन की कीमतें करीब बढ़ाई हैं तीन से बीस percent across the brand brands जून में। आ, आ, गोदरेज ने अपने कंज्यूमर प्रोडक्ट्स की, रैकिट बेंकिजर ने, विप्रो ने भी अपने उत्पादों की कीमतें चार से उन्नीस परसेंट जून में बढ़ाई हैं। अब अगर आप इन्हें महंगाई के खांचे में, महंगाई के आंकड़े में ले जाकर देखें तो ये सारा कॉस्मेटिक्स का जो बास्केट है ये फिर अगले महीने महंगा हो जाएगा। और यहाँ हमें थोक महंगाई के असर का असर से इसका कनेक्ट दिखता है।
महंगा हो जाएगा।
हमेशा थोक महंगाई में बढ़ोतरी एक महीने दो महीने के लैग के बाद, समय के अंतराल के बाद खुदरा महंगाई में आती है।
आते हैं,
और अभी भी शुभम, खुदरा महंगाई और थोक महंगाई के बीच का अंतर काफ़ी बड़ा है। खुदरा महंगाई सात फीसदी है और थोक महंगाई पंद्रह फीसदी के आसपास है। ये बड़ा गैप है, यानी सात फीसदी की थोक कीमतों की बढ़ोतरी अभी खुदरा कीमतों की बढ़ोतरी में रिफ्लेक्ट नहीं हुई है। भारत की अगर महंगाई को लंबे समय के लिए कम होना होगा तो सीपीआई इस समय शायद हमें उतना अच्छा अच्छी झलक नहीं दिखा सकता, हालांकि वो रिजर्व बैंक की मौद्रिक पॉलिसी का आंकड़ा है। हमें थोक महंगाई में कमी देखनी होगी और अगर थोक महंगाई में निरंतर और बड़ी कमी आती है और वो डबल डिजिट से नीचे आती है तब हम खुदरा महंगाई में कम, में कमी की उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि खुदरा महंगाई में एक कंपोनेंट फूड प्राइसेज या सब्जियों का है, वो तो वेरिएबल है, उसमें चीज़ें बदलती रहती हैं, लेकिन थोक महंगाई में स्थायी कमी की ज़रूरत है और वो नहीं हो रही है, इसलिए हमको कंज्यूमर उत्पादों की कीमतों में लगातार बढ़ोतरी दिख रही है, बावजूद इसके कि मांग में गिरावट है।
देखते हैं, बढ़ोतरी दिख रही है।